हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। ये देखिए, ये हमारे पास एक सूट आया है। इसका जो नेक है वो पहले से बना हुआ है और इसके नीचे एक बॉर्डर भी दी गई है। तो इस तरीके का सूट अगर आपके पास आता है तो आप उसकी कैसे कटिंग करेंगे वो मैं आज आपको बताने वाली हूँ। तो ये देखिए, हम इसको फोल्ड करके रख लेते हैं और अब मैं इसका जो गले का साइज़ है वो पहले ही तीरे में से माइनस कर दूँगी। तो पौने तीन इंच का मैंने गला रेडी करना है तो पौने तीन मैं निकाल देती हूँ इसमें से। ये देखिए, पहले ही पौने तीन मैंने रख लिया और साढ़े छः पे मैंने मार्क कर दिया। अब मैंने आर्म होल सात इंच ले लिया और कमर का निशान चौदह इंच पे और हिप मैंने ली है ये बीस इंच पे, सॉरी बाईस इंच पे। अब ये देखिए, फिटिंग मैंने दस इंच पे ली है, ये मैंने लिया है आठ इंच पे और हिप का साइज़ जो है वो हमारा दस इंच पे है। ये एक्स्ट्रा दो दो इंच करके मैंने निशान लगा लिया और इसको कट भी कर दिया। ये देखिए, अब हम इसी को रख के बैक पोर्शन की कटिंग करेंगे। तो ये देखिए, मैंने बैक पोर्शन भी इस पर रख लिया और इसकी अब हम कटिंग कर देते हैं। ये देखिए दोस्तों, मैंने इसकी भी कटिंग कर ली। अब ये देखिए, मैं आपको ये बताती हूँ, ये सवा दो इंच मैंने इसकी चौड़ाई ली है और ये लंबाई मैंने साढ़े पाँच इंच ली है। और ये आर्म होल पहले मैं कट कर देती हूँ आगे से, ये बैक का गला मैं कट कर देती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, हमारी कुर्ते की कटिंग तो हो चुकी है। अब हम इसकी स्लीव्स की कटिंग करेंगे। ये देखिए, कपड़े को हम रख लेते हैं सेट करके। इसका ये देखिए, कपड़ा मैंने निशान लगा लिया इस तरीके से। लेंथ के जितनी भी लेंथ है उससे दो इंच एक्स्ट्रा लेना है। पंद्रह इंच हमारी बाजू है तो दो इंच मैंने एक्स्ट्रा ले लिया और इस तरीके से मार्क करते हुए मैंने स्लीव्स को कट कर दिया। ये हम फ्रंट की कटिंग कर रहे हैं, एक्स्ट्रा कटिंग। तो दोस्तों, इस तरीके से हमारी जो स्लीव्स है वो भी कट हो चुकी है। दोस्तों, हम करते हैं इसकी स्टिचिंग। तो सबसे पहले ये जो हमारा फ्रंट नेक है वो तो बना हुआ है, अब हम बैक का नेक रेडी करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, ये और ये पट्टी मैंने ले ली और इसके ऊपर अब हम इसको अटैच करेंगे। देखिए, इस तरीके से हम इसको थोड़ा थोड़ा खींचते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए दोस्तों, अब हम इसको फोल्ड करेंगे। ये देखिए इस तरीके से, और इसके ऊपर एक और सिलाई लगाएंगे।
देखिए दोस्तों, और पट्टी जब आप फोल्ड करेंगे तो बिल्कुल बराबर रहनी चाहिए पट्टी, इस पर हमारी तुरपाई होती है। अभी देखिए अंदर का जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम कट कर देंगे। देखिए दोस्तों, मैंने कट कर दिया। अब ये देखिए दोस्तों, ये हमारा जो नेक है वो बना हुआ है। अब हम इसके ऊपर एक और सिलाई लगाएंगे। तो मैंने सिलाई लगा ली है एक और। अब हम इसको शोल्डर अटैच करेंगे। ये जो एक्स्ट्रा पट्टी थी उसको अलग रखेंगे और बाकी का कपड़ा बिल्कुल बराबर रखते हुए हम ये देखिए एक्स्ट्रा पट्टी अलग है हमारी, और इसको इस तरीके से रखते हुए हम इन दोनों पे स्टिचिंग लगा लेंगे। तो हमारे शोल्डर भी स्टिच हो चुके हैं। अब दोस्तों हम अब इसकी फिटिंग करेंगे। ये देखिए फिटिंग के निशान मेरे पहले से लगे हुए हैं। ये देखिए बीस इंच है, ये ये है मेरा साढ़े सोलह इंच और नीचे का भी बीस इंच है। तो ये देखिए मैंने निशान मेरे पहले से लगाए हुए हैं। इस तरीके से हम इसकी फिटिंग कर लेंगे। दोस्तों एक पैर की सिलाई देते हुए मैंने दोनों तरफ सिलाई लगा ली। ये तो हमारी फिटिंग भी हो चुकी है। पहले हम इसका बॉर्डर रेडी करेंगे। ये देखिए सबसे पहले हम बॉर्डर को लगाएंगे। ये फ्रंट पोर्शन है उसको पहले नीचे का कपड़ा थोड़ा सा फोल्ड करेंगे। ये देखिए इस तरीके से फोल्ड कर लिया सीधी साइड पे, और इसके ऊपर हम बॉर्डर रखेंगे और इसके बिल्कुल किनारे पे हम सिलाई लगा देंगे। देखिए दोस्तों इस तरीके से हम फोल्ड करते हुए बिल्कुल किनारे पे सिलाई लगाते जाएंगे। देखिए अब हम दूसरी साइड पे भी सिलाई लगा लेंगे यहाँ पे। तो दोस्तों ये देखिए हमारा जो बॉर्डर है वो लग चुका है।
देखिए दोस्तों कितना अच्छा लग रहा है ये। अब ये जो बैक का पल्ला है उसके लिए कपड़ा कम है तो हम फोल्ड करने के लिए अलग से पट्टी लगा के इसको फोल्ड करेंगे। तो ये देखिए इस तरीके की मैंने ढाई इंच की पट्टी काट के रखी हुई है तो इसको यहाँ पे हम स्टिच कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से कर लेंगे और इसके ऊपर एक टॉप स्टिच और लगाएँगे हम, जिससे कि ये पट्टी है ऊपर की तरफ नहीं आएगी। तो ये दोस्तों हो गया। अब हम इसको फोल्ड कर लेंगे तुरपाई के लिए। देखिए इस तरीके से। अब यहाँ पे हम कच्ची सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए दोस्तों हो गया। अब हम हमारे चाक है वो फोल्ड करेंगे दोनों साइड से। तो ये देखिए इस तरीके से फोल्ड करते हुए हम इसको स्टिच कर लेंगे। देखिए दोस्तों इस तरीके से हम चाक बना लेंगे और इन चाक पे हमारी जो है तुरपाई हो जाएगी। उसके बाद में हम ये जो कच्ची सिलाई है हमारी वो हम निकाल देंगे। ये देखिए इसी तरीके से दूसरी साइड भी हम करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों मैंने दोनों साइड की चाक है वो फोल्ड कर लिए। दोस्तों अब हम इसकी स्लीव्स है वो रेडी करेंगे। हम नीचे से इसको स्लीव्स को फोल्ड कर लेंगे, कच्ची सिलाई इस पर तुरपाई हो जाएगी हमारी। तो ये देखिए दोस्तों मैंने फोल्ड कर ली है। देखिए दोस्तों अब हम आर्म होल का साइज़ ले लेते हैं। इस तरीके से रखेंगे हम कपड़े को। ये देखिए दोनों जो हमारी जो शोल्डर हमने अटैच किया है और जहाँ पे फिटिंग लगाई है उन दोनों को बराबर रखेंगे और इस तरीके से इसको मेजर कर लेंगे। ये हमारा साढ़े आठ इंच आया है तो साढ़े आठ का निशान हम इस तरीके से यहाँ पे लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब हम हमारी बाजू का साइज़ ले लेंगे। ये देखिए बाजू की निशान हमने लगा लिया। अब हम दोनों निशान को आपस में मिला देंगे। देखिए इस तरीके से। अब हम इसके ऊपर स्टिच लगा लेंगे। और इस सिलाई को हम अब डबल कर लेंगे। तो दोस्तों इस तरीके से हम स्लीव को रेडी कर लेंगे, दूसरी वाली को भी। ये हम एक पट्टी रेडी करेंगे इस तरीके से, बिल्कुल सीधी छोटी सी पट्टी रेडी करेंगे। ये हम शोल्डर पे लगाएंगे, इसको कि होल्डर बोला जाता है।
इन दोनों को हम अलग कर लेते हैं क्योंकि हमें दोनों शोल्डर के लिए दो अलग अलग पट्टियाँ चाहिएगी। तो अब मैं आपको बाजू को अटैच करना बताऊंगी। ये देखिए, इस तरीके से हम रखेंगे बाजू को। ये इस तरीके से दोनों आपस में मैच होनी चाहिए बाजू, और हम बाजू को अब सीधा कर लेंगे और इस कुर्ते के अंदर डालेंगे। कुर्ते की उल्टी साइड है और बाजू की सीधी साइड को हमने अंदर की तरफ कर लिया। तो इस तरीके से दोनों फिटिंग को मिलाते हुए हम इस पे राउंड में एक स्टिच लगा देंगे। अभी देखिए दोस्तों, शोल्डर पे ये पट्टी लगा दूंगी मैं और इसको भी स्टिच कर देंगे। इस, ये देखिए, बिल्कुल एकदम परफेक्ट नाप की बाजू हमारी रेडी हुई है। बिल्कुल कोई झोल नहीं आया, कोई एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं रहा। इस तरीके से आप बाजू का नाप लेंगे, जैसे मैंने आपको बताया है, तो बाजू में कभी भी झोल नहीं आएगा और गोल बाजू बहुत ही ईजिली लगेगी। तो दोस्तों, हमारी जो बाजू है वो लग के रेडी है। इसी तरीके से हम दूसरी बाजू को भी लगा लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमारी बाजू का फाइनल लुक इस तरीके से लग के रेडी हो चुकी है हमारी बाजू। इसी के साथ हमारा जो कुर्ता है वो भी सिल के बिल्कुल कंप्लीट है। तो मैं इसका फाइनल लुक आपको बताती हूँ। ये देखिए दोस्तों, कितना अच्छा कुर्ता बना है और इसकी पैंट भी ये रेडी की है मैंने इसके साथ। तो दोस्तों, अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। Thank you so much.